मेरा आज का वीडियो पीटियम सीरीज का पार्ट टू है। आज का हमारा पहला सेंटेंस है। उसकी लिखावत बहुत खराब है। अक्सर टीचर हमाई ही शिकायत करती है। तो उससे हम कह सकते हैं। अब हमारा नेक्स सेंटेंस है। मिसिस कोहली आपकी बेटी के लिखावत बहुत सुन्दर है। मिसिस कोहली, यूर दॉर्टर's handwriting is so beautiful। तो आप इसके लिए थैंक्स बुलेंगी। इसके लिए होगा तारीफ के लिए धन्यवाद। उसकी प्रगिती में आपका बहुत बड़ा योगदान है। अब कई बार हम टीचर को कॉंपलिमेंट भी देते हैं। जैसे मेरी बीची बहुत भागशाली है कि उसे आप जैसी अच्छी टीचर मिले। तो आप इसे कहेंगी। और एक होने एक सेंटेंस है। तो उसका होगा, your son runs away from sports, or your son is not at all interested in sports. अब हमारे दूसरे सेंटेंस में टीचर किसी बच्चे के बारे में कह रही है। वो कक्षा में काफी थका सा लगता है। तो आप इसको बोलेंगे, he seems a bit fatig in the class. He seems a bit fatig in the class. अब नेक्स सेंटेंस है, क्या वै सुबै का नाश्टा नहीं करता है। अब ऐसे प्रशने का एक उत्तर ये भी हो सकता है। नहीं, वो हमेशा कोई न कोई बहाना बना कर बचना चाहता है। अब आप अपने बच्चे के बारे में कभी ये भी कहती है। वै बहुत अंतर मुखी है। या आप दूसरा है, इसका ये भी एक और होता है। वै बहुत शर्मीला है। तो अंतर मुखी के लिए आप बोलेंगी। और शर्मीला के लिए, ये वेरी शाय है। अब इसके लिए आप टीचर से कह सकती हैं। उसके जिजग को आप ही तोड सकती हैं। Only you can break his hesitation. अब नेक्स्ट है, जब अरज़स्ति उसे किसी खेल में शामिल कीजिये। प्लीज फोर्सफ़ली इंगेच हिम इना स्पोर्ट। प्लीज फोर्सफ़ली इंगेच हिम इना स्पोर्ट। अब हम अपने बच्चे का पेवा उत्सा बढ़ाने के लिए बोलते हैं बेटा कल से तुम खेल के मैदान में भी जंडे गाड़ोगे या कमाल दिखाऊगे तो आप बोलोगे सन, from tomorrow onwards यूर गोई तो प्रूव यूर वर्थ आप दूसरा सेंटेंस है हम बच्चे को समझाते हैं जैसे स्वस्त शरीर और दिमाग के लिए खेलना बहुत आवश्यक है for a healthy body and mind playing is very important for a healthy body and mind playing is very important और अकसर हमारे बच्चे कईवार स्कूल में कॉपी या water bottle टिफिन खो देते हैं तब हम कहते हैं पिछले शुकरवार को मेरे बेटे की इंग्लिश की कॉपी स्कूल में खो गई लास्ट फ्राइडे माई संस इंग्लिश कॉपी वस लॉस्ट इन दा स्कूल अब नेक्स सेंटेंस है तीचर का भी पूछती आपने टेस्ट कॉपी क्यों नहीं भेजी थी अब उसका एक जबाब ये हो सकता है सुबह की भागम भाग में वह टेबल पर छूट गई थी इट वस लेफ्ट अन दे टेबल इन दे मौनिंग रश ये दू दू मौनिंग रश नेक्स है आजकल आपका बच्चा बहुत अधिक अनुपस्थित रहता है और अगर बच्चे की तवियत ठीक नहीं है तो आप बोलेंगे उसकी तवियत पिछले एक महिने से ठीक नहीं चल रही है या आप इसको ऐसे भी कह सकते है आप टीचर को बताएंगी उसे लगातार पेट दर्द की शिकायत बनी रहती है He continues to complain of persistent abdominal pain अब आप इसे महीं टीचर आपसे कह सकते है उसे किसी अच्छे दॉक्टर को दिखाईए उसे किसी अच्छे दॉक्टर को दिखाईए इसका बहुत सिंपल से एक सेंटेंस है उसे हमने शेहर के सबसे अच्छे दॉक्टर को दिखाया अब नेक्स्ट है उसे कुछ खास आराम नहीं मेल रहा है He is not getting much relief He is not getting much relief नेक्स सेंटेंस है जैसे ही उसकी चमाई परिक्षा खतम होगी वैसे हुसे हम मुंबई के किसी बड़े दॉक्टर को दिखाएंगे Once his half yearly exams are over we will show him to a renowned doctor of Mumbai Once his half yearly exams are over we will show him to a renowned doctor of Mumbai Thanks for watching If you like my work please share it with your friends Give us your feedback in the comment section Please don't forget to subscribe my channel for more such videos